हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी कैसे हैं? अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी अच्छी प्रकार से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का 22 फरवरी को 100 परसेंटेज जो पेपर हिंदी का आने वाला है, यही पेपर आएगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, यहाँ पे 2024 में 100 परसेंटेज आने वाला पेपर है। इस पेपर को आप स्किप मत कीजिएगा, इसको 100 परसेंटेज देख के जाइएगा। आपसे 100 परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि जो पेपर हिंदी के कराने वाले हैं, यही सेट आपके सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, देखिए आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में पेपर को हल करने के लिए टोटल जो समय मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है। और इसका हिंदी का जो पेपर है उसका पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा। देखिए इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। इस निर्देश के बारे में आपको पेपर देने से पहले ही पता होना चाहिए कि क्या निर्देश दिया रहता है। देखिए इसमें पहला निर्देश आपका क्या है कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होता है प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय मिलता है। फ्रेंड्स, आप सभी को जो पंद्रह मिनट रहता है, इस पंद्रह मिनट में इस प्रश्न पत्र को अच्छे प्रकार से पढ़ना रहता है। ठीक है, सेकेंड निर्देश आपका है कि प्रश्न पत्र में दो खंड होंगे, खंड अ होगा और खंड ब होगा। ठीक है, तो दो खंडों में ये विभाजित होगा, खंड अ में और खंड ब में। ठीक है, तीसरा क्या है कि खंड अ जो होगा उसमें बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। ठीक है, जिसमें सभी सही विकल्प का चयन ओ एम आर सीट पर आपको क्या करना रहेगा कि नीले और काले बाल पॉइंट से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करना होगा। देखिए यहाँ पे क्या है कि जो खंड अ में जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न होगा उन प्रश्नों का जो आपको उत्तर देना है ओ एम आर सीट पर ही देना है। आपको बोर्ड के एग्जाम में ओ एम आर सीट मिलता है, उस पर उसका आंसर देना होगा। यहाँ पे खंड अ में जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहता है। और आपका अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित दिए रहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से इसके कुछ निर्देश दिए रहते हैं, आपको पहले से जानना भी जरूरी है। अब यहाँ पे देखिए खंड अ स्टार्ट होता है जिसमें आपके सभी बहुविकल्पी प्रश्न हैं। इसको एक बार और बता देते हैं कि हंड्रेड परसेंटेज यही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, तो आप एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है। देखिए क्या है आपका पहला नंबर का सवाल कि झूठा सच किस विधा की रचना है। ठीक है, अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के ही आंसर दीजिएगा। ऑप्शन है निबंध है, कहानी, उपन्यास या नाटक। ठीक है, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो झूठा सच है वह किस प्रकार की विधा है, तो झूठा सच एक उपन्यास है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। तो ओ एम आर सीट पे आप इसका आंसर सी वाला ऑप्शन को घेरेंगे। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है, देखिए क्या है आपका अगला नंबर का, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दूसरा नंबर कि अनंत आकाश के रचनाकार हैं, यानी अनंत आकाश के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है धर्मवीर भारती हैं, जयप्रकाश भारती, जयशंकर प्रसाद जी या यशपाल। ठीक है, यहाँ पे अनंत आकाश, इसको याद रखिएगा, अनंत आकाश के जो रचनाकार हैं, ठीक है, जयप्रकाश भारती जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए क्या है आपका अगला प्रश्न, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखिए तीसरा नंबर का कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। ठीक है, आपको सही कथन बताना है। ऑप्शन पहला है गुनाहों का, गुनाहों के देवता के रचनाकार मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। इसके अलावा अगला ऑप्शन है भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं। अगला ऑप्शन देखिए, देखिए अगला है कि गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी जी हैं। यह इसके अलावा डी वाला है कि ईर्ष्या तू न गई मेरी मन से निबंध के लेखक जयप्रकाश भारती हैं। तो सबसे सही जवाब यह डी वाला ऑप्शन ही होगा कि ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से निबंध के लेखक जो है जयप्रकाश भारती जी हैं। तो इसको याद भी रखिएगा। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब था डी वाला ऑप्शन ही आपका सही है। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो पाँच चौथा नंबर का है कि पंचांग पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है मथुरा नाथ शुक्ल, लल्लू लाल, सदल मिश्र, इंसा अल्लाह खान। देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर यदि आपको आता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में पहले से भी लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा मथुरा नाथ। कौन है? मथुरा नाथ है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन होगा कि पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है? मथुरा नाथ शुक्ल जी हैं। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए क्या है, सारंगधर रचनाकार हैं, यानी सारंगधर किसके रचनाकार हैं? ऑप्शन है परमाल रासों के हैं, हमीर रासों के हैं, खुमाण रासों के हैं, बिसलदेव रासों के हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सारंगधर जो हैं, सारंगधर को इसके याद रखिएगा, सारंग सारंगधर के रचनाकार कौन है? ये है आपके हमीर रासो। तो कौन है यहाँ पे? हमीर रासो है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला सवाल, छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्ति कौन सी है? आपको छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्ति बताना है। ऑप्शन है कुंठा और निराशा के स्वर हैं, श्रृंगार और प्रेम वेदना है, नारी के प्रति परिवर्तित दृष्टिकोण है, रीति ग्रंथों का निर्माण है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ जो मानी जाती है वो श्रृंगार और प्रेम को माना जाता है। ठीक है, तो छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ जो है श्रृंगार और प्रेम की वेदना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है सातवां नंबर का निम्नलिखित में से शुक्लोत्तर युग, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, शुक्लोत्तर युग के लेखक पूछा है आपसे, शुक्लोत्तर युग का लेखक कौन है इसमें से बताना है। ऑप्शन है आपका वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, किशोरी लाल गोस्वामी या श्याम सुंदर दास है। यहाँ पे इसका सही जवाब आपको बताना था, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि जो शुक्लोत्तर युग के लेखक माने जाते हैं वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आठवां नंबर का देखिए, ठीक है, साकेत किस युग की रचना है, यानी साकेत किस युग की है, जैसे भारतेंदु युग की है, द्विवेदी युग की है, प्रगतिवादी युग की है या छायावादी युग की है, इसे बताना है। तो साकेत देखिए यहाँ पे याद रखिएगा साकेत के बारे में, साकेत किसके द्वारा लिखा गया और किस युग की है, बहुत पेपर में पूछता है आपसे। तो साकेत किस युग की रचना है, तो द्विवेदी युग की है। तो किसके है, द्विवेदी युग की। तो साकेत द्विवेदी युग की रचना है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नौवां नंबर का कि भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है। आपको बताना है कि जो भारत दुर्दशा है ये क्या है, यानी किस विधा की रचना है। ऑप्शन है जीवनी है, आत्मकथा है, रेखाचित्र है या एकांकी है। ठीक है, तो भारत दुर्दशा जो है एक एकांकी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको आप ऑप्शन में याद कर लीजिए। अगला देखिए दसवां नंबर का, बिहारी किस युग के कवि है। आपको बताना है कि जो बिहारी हैं किस युग के कवि हैं। ऑप्शन है आधुनिक काल के होंगे, रीतिकाल, भक्ति काल या आदिकाल के। देखिए बिहारी जी जो है, ठीक है, यहाँ पे क्या है आपका बिहारी जी हैं, बिहारी जी रीतिकाल के कवि हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि बिहारी रीतिकाल के कवि हैं। अगला सवाल देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप ग्यारह नंबर का सवाल, और इस प्रश्न को भी याद रखिएगा। देखिए, नाना वाहन नाना वेशा बिहसी शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को बाहु बाहु। ठीक है, उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा रस, यहाँ नहीं, यहाँ पे बताना है कि कौन सा रस है। ऑप्शन वीर रस है, करुण रस है, शांत रस है या हास्य रस है। ठीक है, आपको बताना है। देखिए नाना वाहन नाना वैसा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को बहु बाहु। इसमें जो आपका रस है ये आपका जो रस है हास्य रस है। ठीक है, इसमें कौन सा रस है, हास्य रस। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे बारह नंबर का ध्यान दीजिएगा, यही कहीं पर बिखर गई है वह भग्न विजय माला सी, उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार, यानी कि यहाँ पे आपको क्या बताना है, अलंकार बताना है। यही कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी, ऑप्शन है उपमा अलंकार होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, रूपक अलंकार होगा या श्लेष श्लेष अलंकार होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे आपको बताना है कि अलंकार बताना है। यदि इस वाक्य को जब ध्यान से पढ़ेंगे तब समझ में आएगा कि कौन सा आपका अलंकार है। तो यहाँ पे आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। कौन सा है? उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो यहीं कहीं पर बिखर गई वह भगन विजय माला सी, इसमें जो अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है। अगला नंबर का देखिए सवाल बारह नंबर का, तेरह नंबर का देख लीजिए। रोला किस प्रकार का छंद है? आपको बताना है कि जो रोला होता है यह किस प्रकार का है। जैसे विषम मात्रिक है, अर्धसम मात्रिक है, सममात्रिक है, या इनमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है। देखिए रोला में आप सभी को पता है कि चौबीस चौबीस मा चौबीस मात्राएं होती है, तो चौबीस क्या है, सम है ना। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं कि जगह चौबीस आपको रोला में पता होगा ना, चौबीस होता है, ठीक है। चौबीस, तो इसमें किस प्रकार की मात्रा है, सम प्रकार की, तो सम मात्रिक होगा। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा, ये सममात्रिक छंद है, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का देखिए चौदह नंबर का, निर्जन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर बताना है कि निर्जन शब्द में किस प्रकार का उपसर्ग है। आपका ऑप्शन है नी होगा, निर होगा, नी और निर। यहाँ पे देखिए आपका क्या है, उपसर्ग। उपसर्ग का मतलब होता है जो आपका शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा एक अंश जुड़ा होता है, मतलब कौन सा शब्द जुड़ा होता है वही उपसर्ग कहलाता है। जैसे देखिए निर्जन है, यहाँ पे करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा, निर, इस प्रकार करेंगे निर प्लस जन होगा ना, इस प्रकार निर प्लस जन। यहाँ पे क्या जुड़ा है आपका, निर जुड़ा है, तो इसका उपसर्ग क्या होगा, डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको लगाना था। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि धनुष का पर्यायवाची आपको बताना है कि धनुष का पर्यायवाची क्या होगा, ठीक है। अस्मि होगा, कुलिस होगा, कोडंद होगा या पवी होगा, ठीक है। यहाँ पे धनुष का जो पर्यायवाची होता है कोडन कोडंद होता है। तो इसमें चारों ऑप्शन में से देखेंगे तो धनुष का जो पर्यायवाची है कोडंद है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सोलह नंबर का ध्यान दीजिएगा, भलाई शब्द में कौन सा प्रत्यय जुटा है। यहाँ पे क्या जुड़ा है, भलाई। तो देखिए प्रत्यय का मतलब होता है जो शब्द दिया रहता है उसके लास्ट में क्या जुड़ा, ई जुड़ा है ना, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए सत्रह नंबर का, खड़ दर्शन में कौन सा समास है। यहाँ खड़ दर्शन में समास पूछा है कि कौन सा समास है। अब ऑप्शन देखिए कौन कौन सा समास दिया है, तत्पुरुष समास होगा, कर्मधारय होगा, द्विगु समास होगा या द्वंद्व समास होगा, ठीक है। देखिए खड़ दर्शन में कौन सा समास है, तो खड़ के लिए दर्शन, यहाँ पे जो आपका समास होगा तत्पुरुष समास होता है। कौन सा समास होगा, तत्पुरुष। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप अट्ठारह नंबर का, कि मति भी शब्द का विभक्ति वचन बताना था। देखिए आप सभी को जितनी भी विभक्ति होता है उसके जो वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन जैसे होता है, उसको आप याद रखिएगा, ठीक है। इससे आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल पूछता है। तो मति भी में पूछा है कि आपको विभक्ति कौन सा होगा, वचन कौन सा होगा। तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। पंचमी विभक्ति एक वचन होगा, षष्ठी विभक्ति द्विवचन होगा, तृतीय विभक्ति बहुवचन होगा, द्वितीय विभक्ति बहुवचन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि मति भी जो होता है, आप मति भी को जब याद करेंगे वहाँ पे देखेंगे तो मति भी, देखिए यहाँ पे आपका विसर्ग आया है ना, तो मति भी में जो होता है तृतीय विभक्ति, ठीक है, तृतीय विभक्ति है और बहुवचन रूप है। कौन सा है? तृतीय विभक्ति और बहुवचन रूप है। तो इसका देखिए तृतीय विभक्ति कहाँ पे दिया है, देखिए यहाँ पे दिया ना तृतीय विभक्ति बहुवचन, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही होगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, हरियत्र शब्द का संधि विच्छेद आपको बताना है कि हरियत्र का संधि विच्छेद क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन हर प्लस अत्र होगा, हरे प्लस त्र होगा, हरि प्लस अत्र होगा या हरि प्लस आत्र होगा, ठीक है। तो पहले यहाँ पे आप सभी को इसका संधि विच्छेद आना चाहिए। देखिए यहाँ इसका हरियत्र का जो संधि विच्छेद होगा क्या होगा, हरि प्लस अत्र क्या होता है, हरि, देखिए हरियत का हरि प्लस अत्र होता है, क्या होता है, हरि प्लस अत्र। अब ऑप्शन में देखिए हरि कहाँ पे लिखा है, तो ऑप्शन में देखिए एक ही जगह हरि लिखा है ये वाला, और यहाँ पे अत्र भी है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन मत लगाइएगा, इसलिए कि यहाँ पे आत्र लिखा है, जो कि आत्र नहीं हरि प्लस अत्र होगा, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, बीसवां नंबर का सवाल देखिए, पठिष्यत धातु का यहाँ पे आपको पुरुष बताना है और वचन बताना है, ठीक है, कि पठिष्यत जो है, ठीक है, इसमें कौन सा पुरुष होगा और कौन सा वचन होगा। तो ऑप्शन देख लीजिए, जो उत्तम पुरुष द्विवचन होगा, मध्यम पुरुष बहुवचन होगा, मध्यम पुरुष द्विवचन होगा या उत्तम पुरुष बहुवचन होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पटिष्यत, पटिष्यत जैसे दिया है, इसमें आपका जो होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें आपका पटिष्यत में मध्यम होता है, क्या होता है, मध्यम पुरुष होता है, मध्यम पुरुष और बहुवचन रूप है, ये क्या है, बहुवचन, बहुवचन। तो मध्यम पुरुष बहुवचन होता है, तो इसका देखिए मध्यम पुरुष बहुवचन, देखिए तो मध्यम यहाँ भी दिया मध्यम, लेकिन देखिए बहुवचन इसमें दिया है, तो मध्यम पुरुष बहुवचन, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड ब। अब यहाँ से खंड ब में टोटल पचास नंबर का आपको वर्णात्मक प्रश्न रहता है, पचास नंबर का। अब यहाँ पे जितने भी सवाल आपको बताने वाले हैं, इन सवालों को आप क्या कीजिएगा, एक जगह लिख, एक जगह लिख के इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पे सिर्फ प्रश्न आपको बता देते हैं, देखिए क्या है।
निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा? छः नंबर का। देखिए यहाँ पे दो आपका दिया रहेगा अथवा में करके, तो एक ही करना रहता है। तो देखिए एक क वाला है, आपको क्या करना रहता है कि यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आपको पढ़ना रहता है और इसमें जो रेखांकित सिर्फ रहता है, यहाँ से लेके देखिए यहाँ तक रेखांकित है ना, तो इसी का आंसर देना होगा। तो देखिए अब प्रश्न आपका पहला है कि उपर्युक्त गद्यांश का आपको संदर्भ लिखना रहता है ना, प्रस्तुत गद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के चैप्टर का नाम और किसने लिखा है, इसको पूरा लिखना पड़ता है, ठीक है। और रेखांकित अंश की व्याख्या करना होता है, जो रेखांकित अंश यहाँ पे दिया इसकी आपको व्याख्या करना रहेगा। धर्म चक्र कहाँ स्थित है आपको इसके बारे में बताना रहता है। तो फिर देखिए जिस प्रकार से ये प्रश्न, इसी प्रकार के प्रश्न को आपको तैयार करना है। अथवा में देखिए वही सब है, अथवा में क्या करना रहेगा, ख, चाहे आप क वाला कर सकते हैं या ख वाला कर सकते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक प्रश्न को पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि इसका आपको क्या करना है, गद्यांश का संदर्भ लिखना है। लिखने के बाद जो यहाँ पर रेखांकित अंश है इसका आपको क्या करना है, यहाँ तक व्याख्या करना रहता है, ठीक है। चलिए प्रश्न को दिखाते हैं आप सभी को। देखिए अगला प्रश्न जो रेखांक गद्यांश जो दिया रहता है उसमें रेखांकित अंश किया जा किया रहता है, उसको व्याख्या करना रहता है। फिर अगला है कि उपर्युक्त गद्यांश में कहाँ के दृश्य का चित्रण किया गया है, इसके बारे में जब आप गद्यांश पढ़ेंगे तो आप बता सकते हैं इसका आंसर ना। ये जितने भी प्रश्न आपको दिखा रहे हैं और बता रहे हैं, इन सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए। अगला देखिए बाईसवां नंबर का कि दिए गए गद्यांश पर दिए गए पद्यांश, देखिए अब पद्यांश है ना, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर देना है। इसमें भी आपको क और ख दो प्रश्न देता है, इन दोनों में से कोई एक ही करना रहता है। ये भी आपका छः नंबर का है। देखिए अगला है, मतलब कि क वाला है, क्या करना है कि यहाँ से लेके और यहाँ तक जितना आपको ये देता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे पूरा सवाल दिखा देते हैं, यहाँ तक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद यहाँ पे आपका जो सवाल पूछ रहा है, देखिए पहले पद्यांश का संदर्भ लिखना है। संदर्भ उसी तरह लिखा जाता है कि प्रस्तुत पद्या प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के, यहाँ पे पाठ पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखना रहता है। फिर इसके अलावा क्या है कि रेखांकित अंश की व्याख्या, अभी बताएं कि जितना रेखांकित किया रहेगा इतना का आपको हिंदी में व्याख्या करना रहेगा। इसके अलावा प्रस्तुत पद्यांश में किसे भाग्यशाली माना गया बताया गया है, इसको जब पढ़ेंगे तो आप पूरा बता सकते हैं किसे भाग्यशाली बताया गया है। इसके अलावा अथवा में देखिए आपको ऑप्शन में मिलता है अथवा, देखिए यहाँ पे भी क्या करना रहता है आपको कि यहाँ से लेके यहाँ तक इस पद्यांश को पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका भी क्या करना रहता है, पद्यांश का संदर्भ लिखना है, जैसे बताएं उसी प्रकार से लिखिएगा। और यहाँ से रेखांकित जो भाग रहता है उसका ही आपको हिंदी में सिर्फ व्याख्या करना रहता है अपने शब्दों में, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या करना है, तो रेखांकित अंश की आपको व्याख्या करना रहेगा और भारत देश किस प्रकार का तीर्थ है इसके बारे में आपको बताना रहता है। टोटल छः छः नंबर का है। अब यहाँ से आपका तेईस नंबर का स्टार्ट होता है, जहाँ पे आपको क्या कर किया जाता है कि संस्कृत से संबंधित गद्यांश देता है। इसका भी क्या करना रहता है कि आपको संदर्भ लिखना रहता है और हिंदी में इसका अनुवाद करना रहता है। जैसे देखिए यहाँ पे दिया है, यहाँ पे आपको क दिया है, इसको क्या करना रहता है कि यहाँ से लेके यहाँ तक आप पढ़ेंगे।
इसमें क्या करना था कि इसका भी संदर्भ लिखेंगे प्रस्तुत या क्या है गद्यांश है ना, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत भाग से इस चैप्टर से लिया गया है, इसका पूरा लिखेंगे। लिखने के बाद इसको संस्कृत में आप क्या करते हैं, जो संस्कृत में लिखा है इसे अपने शब्दों में हिंदी में क्या करेंगे, व्याख्या कर देंगे। तो आपको पूरा का पूरा पाँच नंबर इस पर मिलता है। इसके अलावा देखिए अथवा में दिया रहता है, ये प्रश्न नहीं आता तो इस प्रश्न को भी कर सकते हैं आप हैं कि भारतीय संस्कृति तू सर्वे मतावलंबने संगम स्थली, तो आपको क्या करना था, इसका भी आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है। संदर्भ लिखने के बाद इसका हिंदी में अनुवाद करना रहता है। तो इस पेपर को पूरा डिटेल में देखिए, आप इसका व्याख्या जरूर कर लीजिएगा, यही पेपर आप पूछेगा आपसे बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। अगला दिया है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ आपको लिखना रहता है, हिंदी में अनुवाद भी करना रहता है। तो आपको यही काम करना है कि आप इसको जो पद्यांश यहाँ पे देता है, पद्यांश का संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ लिखने के बाद इसे पढ़ के इसका हिंदी में अनुवाद कर लेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे दिया है कि मरणम मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च विभूषणम कौपिनम यत्र कौश्यम सा काशी केन मियते। इसका क्या करेंगे, संदर्भ लिखेंगे और हिंदी में अनुवाद कर देंगे। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न वही है आपका, ऑप्शन में अथवा में दिया है, चाहे आप क वाला कीजिएगा चाहे ख वाला कीजिएगा, जैसे बताएं उसी तरह इसको भी करना रहता है। अब देखिए 25 नंबर के प्रश्न को ध्यान से देखिए, इसमें आपको अनेकों प्रकार के कई प्रश्न रहते हैं, लेकिन सभी प्रश्न आपको करना नहीं रहता है। देखिए इसमें क्या है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। यानी कि जिस जिले से आप होते हैं उस जिला में आपको खंड काव्य पढ़ाया जाता है, उसी खंड काव्य का ही केवल आपको आंसर देना रहता है और सभी को छोड़ देना रहता है। जैसे क और ख देखिए, ये जो खंड काव्य मुक्तिदूत है आपके गाजीपुर जिले में पढ़ाया जाता है, ठीक है, आपके स्कूल में खुद बता दिया जाता है ना। तो गाजीपुर जिले में जो मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है तो जितने भी गाजीपुर के छात्र होंगे वो सभी मुक्तिदूत से संबंधित प्रश्न करते हैं। यहाँ पे भी ध्यान दीजिएगा कि जो क और ख दिया है इसमें से केवल एक ही प्रश्न करना रहता है, चाहे क कीजिएगा चाहे ख वाला कीजिएगा, इन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। और जितने भी प्रश्न इसके नीचे दिए हैं आपको समझ में आ गया होगा, जितने भी जैसे जो ज्योति जवाहर से संबंधित, ज्योति जवाहर से, तो जिस जिला में ये पढ़ाया जाता होगा वहाँ के छात्र उसका आंसर दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जितने भी प्रश्न हैं, यदि गाजीपुर के छात्र ये पेपर देख रहे हैं तो गाजीपुर के छात्र बस इसको करना रहता है, इन दोनों में से क और ख में से सिर्फ एक ही करना रहता है, एक छोड़ देना रहता है, ठीक है। तो देखिए ये जितने भी प्रश्न हैं, जैसे आपका ग ये हो गया, घ हो गया, अंग हो गया और यहाँ पे च, जितने भी प्रश्न आपको दिखाए हैं सभी प्रश्न जिस जिले के छात्र होंगे वही करते हैं और सभी प्रश्नों को छोड़ देते हैं, ठीक है।
इन सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए। देखिए जितने भी प्रश्न हैं, चाहे ज हो चाहे छ हो, ये जितने भी प्रश्न हैं मुक्ति खंड काव्य से संबंधित सभी प्रश्नों को आपको क्या करना रहता है, छोड़ देना रहता है बोर्ड के एग्जाम में। सिर्फ एक ही खंड काव्य को करना रहता है जो जिस जिला में पढ़ाया जाता है। तो ये समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगले नंबर के जो 26 नंबर का सवाल है क्या है, अब आपको क्या करना रहता है कि दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। जैसे यहाँ पे देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हुए, भगवत शरण उपाध्याय हुए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहाँ पे तीन का तीन लेखक का नाम दिया है। तीनों में से क्या करना रहता है, सिर्फ एक लेखक का ही आपको जीवन परिचय लिखना रहता है और उनकी प्रमुख रचनाएं लिखना रहता है। तो इस तीनों में से जो आता है आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है कि दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय, यानी कि अब कवियों के नाम, जैसे यहाँ पे तीन कवि है, जैसे महा महाकवि सूरदास, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंद पंत, इन तीनों में से क्या करना है कि तीनों में से सिर्फ एक का ही आंसर आपको जीवन परिचय रचना लिखना रहता है, ठीक है। ये भी आपका पाँच नंबर का रहता है। ये पेपर एक प्रकार का एकदम वायरल पेपर है, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखना रहता है, ठीक है। हर साल ये बोर्ड के एग्जाम में आता है, तो ये सब सब याद करके ही जाते हैं, ठीक है। अगला देखिए कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर संस्कृत में देना रहता है। तो जैसे यहाँ पे चार प्रश्न दिया है, चार में से दो का ही प्रश्न उत्तर देना रहेगा, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का रहता है। जैसे दारा शिकोह वाराणसी आगत्य किम अकरोत किम करोत, इसके बारे में आपको संस्कृत में आंसर देना रहता है, ठीक है। इसके अलावा गीताया का संदेश है, यानी गीता क्या कौन सा संदेश देती है, इसके बारे में संस्कृत में आंसर देना रहेगा। न्यायाधीशस्य पीठे का अतिष्ठ, इसके बारे में आपको आंसर देना है। यानी कि यहाँ पे चार प्रश्न है, चार में से ही दो का ही आंसर, जिसका आंसर आपको आ रहा हो सिर्फ चार में से दो का ही आंसर आपको देना रहता है, ठीक है। अगला नंबर देखिए उनतीस नंबर का कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर आपको क्या करना रहता है, निबंध लिखना रहता है। जैसे आतंकवाद की समस्या में समाधान पे निबंध लिख सकते हैं, बेरोजगारी की समस्या में समाधान पर, छात्र अनुशासन पर, प्रदूषण की समस्या में समाधान पर। तो जितने ये है इसमें से जिस पे आपको आता है निबंध लिखना उस पे आप निबंध लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हिंदी का एक प्रकार का जितने भी वायरल पेपर है आप वो आपको कराए हैं, इसको आप जरूर पूरा डिटेल में हल करके बोर्ड के एग्जाम में ज़रूर जाइएगा। आपको 22 फरवरी को ये पेपर देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स देखिए आप सभी को जितने भी पेपर करा रहे हैं उस उन पेपरों को आप ज़रूर हल किया कीजिए। उसमें से आप सभी की मैक्सिमम देखेंगे तो वही पेपर आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप इसी प्रकार से सभी पेपरों को सॉल्यूशन आप सभी को प्रोवाइड कर रहे हैं, आप उसका हल ज़रूर देखा कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।